Adinnadana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
यानी संघ पहले भी कभी राजनीति में नहीं गया, अभी भी नहीं जाएगा और बाद में भी कभी नहीं जाएगा। संघ घातक की वापसी संघ में कभी नहीं। जो संघ को घात करेगा, संघ को तोड़ेगा, संघ को नुकसान पहुंचाएगा और वो पूर्व हो जाएगा, फिर वो संघ घात के आरोप में अगर निरूपित हो जाता है तो उसकी संघ के अंदर वापसी कभी नहीं होगी। और दसवां है, ये जो नौ नियम है, उपरोक्त नौ विनय है, ये संघ का आधार है। ये ना कभी बदले जाएंगे, ना खत्म किए जाएंगे, ना कभी अमान्य किए जाएंगे। आज हम यहाँ छठे नियम पे बात करेंगे, पंजीकरण कभी नहीं, यानी संघ का पंजीकरण कभी नहीं। अगर आप सब लोग ध्यान दें और ध्यान से अगर सारी बात समझें तो आपको जान के हैरानी होगी इस बात की कि यहां जो पूरा भारत है, पूरे भारत का कहीं कोई registration नहीं है। यानी भारत देश हमारा, अब तो खैर छोटा भारत है, जब ये महाभारत था तब की बात भी अगर हम करें तो इसका कहीं कोई registration, इसका कहीं कोई पंजीकरण या कहीं किसी रजिस्टर में दर्ज नहीं होता कि ये इसका हमने registration या पंजीकरण कराया है। यानी भारत इतना बड़ा है, उसका पंजीकरण नहीं हो सकता। भारत जो बनता है वो भारत के लोगों से बनता है। इसी प्रकार जितने भारत में लोग हैं उसमें अधिकतर समण हैं और वही भारत है। जब भारत का पंजीकरण नहीं हो सकता तो भारत के सब लोगों का भी पंजीकरण नहीं हो सकता। कौन करेगा? कौन उनसे बड़ी बॉडी है जो करेगा? इसलिए संघ का कभी भी registration या पंजीकरण कोई सोचे तो वो मूर्ख है, क्योंकि 120 करोड़ लोगों को कौन पंजीकृत करेगा, कौन उनका registration करेगा? और भारत के अंदर जो संघ पहले बने हैं उनका कहीं कोई registration या किसी राजा के यहाँ दर्ज होना या किसी राजा के दरबार में संघ की पेशी होना या राजा के सामने संघ खड़ा होना कभी नहीं हुआ। संघ के सामने राजा पेश होता है, संघ के सामने लोग पेश होते हैं, संघ के सामने जिसको समस्या होती है वो पेश होता है, संघ कभी पेश नहीं होता। इसलिए संघों के कभी registration आज तक ना हुए हैं ना होंगे। पर यह सोचने वाली बात यह है कि इस नियम को क्यों बनाया गया है, संघ ने क्यों पास किया है, क्यों पारित किया है कि समण संघ का कभी registration नहीं होगा। पहले समझें कि जो registration की प्रक्रिया है वो है क्या, यानी कि जो पंजीकरण की प्रक्रिया है वो क्या है, क्यों उसे कराते हैं, कैसे उसे कराते हैं, कब कराते हैं, उसमें क्या-क्या चीज की आवश्यकता पड़ती है। भारत में जो लोग टूटे जातियों में, जब संघ टूटा तो जातियां बनी, और जब जातियां टूटी और खत्म हुई और उनको जोड़ने के लिए फिर संगठन आ गए और वो उनकी संख्या उनतीस लाख आ गई। यानी हम पे दोहरी मार पड़ी कि हमारा संघ टूटा तो उसकी छह हजार सात सौ तैंतालीस टुकड़े हुए जो जातियों के नाम से जाने गए, और फिर छह हजार सात सौ तैंतालीस जातियों के टुकड़े टूटे तो उनतीस लाख संगठनों के नाम से जाने गए। यानी अब हम उनतीस लाख छह हजार सात सौ तैंतालीस टुकड़ों में टूटे पड़े हैं। इन सारे टुकड़ों ने अपने वर्चस्व को कायम करने के लिए, अपना मालिकाना हक घोषित करने के लिए, अपनी मिल्कियत, अपनी जायदाद घोषित करने के लिए जो छोटे-छोटे टुकड़े और छोटे-छोटे संघ हैं और उनके पैसे को अपने कब्जे में करने के लिए इन्होंने registration एक्ट में registration कराए। जो 1956 का, जो 1857 का जो रजिस्ट्रार एक्ट है उसके अंदर सोसाइटी एक्ट में इन्होंने registration कराया। उसी registration से पता चलता है कि इतने सारे संगठन बने हुए हैं। तो registration किसका होता है, यानी कि जो पंजीकरण है वो किसका होता है? पंजीकरण होता है वस्तुओं का, व्यक्ति का पंजीकरण नहीं होता, वस्तुओं का पंजीकरण होता है। जितनी वस्तुएं हैं, जैसे कार है, जैसे घर है, जैसे खेत है, जैसे फैक्ट्री है, जैसे बंदूक का लाइसेंस है, इन सब वस्तुओं के पंजीकरण होते हैं, registration होते हैं। तो registration लोग इसलिए कराते हैं कि वो इसके मालिक रहें और मालिकाना हक उनके पास रहे। कल को कोई वाद विवाद हो तो वो कहें कि देखो हमने रजिस्टर कराया, हम इसके मालिक हैं। तो संगठनों के मालिक हो गए पैदा, और संगठनों के मालिकाना हक लेने के लिए लोगों ने registration करा के रजिस्ट्री करा ली, पक्के करा लिए। कोई भी संगठन बनता है सबसे पहले उसके मालिक आ जाते हैं, क्योंकि registration की ये डिमांड होती है कि आपको कम से कम सात लोग उसमें लेके आने हैं रजिस्ट्रार एक्ट के अंदर। ग्यारह भी हो सकते हैं मगर मिनिमम सात हैं। तो सात लोग वो चुनते हैं, उसमें वो कैशियर बन जाता है, कोई जनरल सेक्रेटरी बन जाता है, कोई उसमें प्रधान बन जाता है, कोई उसमें सचिव बन जाता है। इस तरह से वो बढ़ जाते हैं और बंटने के बाद वो अपनी अपने हिस्से की रजिस्ट्री करा लेते हैं और वो सातों उसके मालिक या ग्यारह उसके मालिक या बीस उसके मालिकाना हक में बन जाते हैं। जब किसी लोगों के समूह का या लोगों के ग्रुप का कोई मालिक बन जाता है तो फिर लोगों को उन मालिकों के इशारे पर काम करना पड़ता है और उसमें जो फाइनेंस वाला मालिक होता है उसको पैसा देना होता है और वो पैसे का मालिक होता है। इसलिए चूंकि यहाँ ये डिक्लेयर्ड है कि संघों के कभी कोई मालिक हुए ही नहीं है, संघ का मालिक खुद संघ रहता है और हमने वही प्रिंसिपल लिया है जो पहला पुराना हमारा समण संघ का प्रिंसिपल है। इसलिए संघ का मालिक संघ रहेगा तो संघ के सारे लोग संघ के मालिक रहेंगे। अब सब लोगों के नाम तो रजिस्ट्री 120 करोड़ लोगों के नाम तो रजिस्ट्री हो नहीं सकती, और 120 करोड़ लोग बहुत बड़ी संख्या और बहुत बड़ी पावर होते हैं और वो पूरा देश होता है, तो पूरे देश की रजिस्ट्री कौन करेगा? जब पूरे देश की रजिस्ट्री नहीं हो सकती तो इसलिए संघों की रजिस्ट्री कभी नहीं हो सकती और ना इसकी आवश्यकता है, क्योंकि इसका कोई मालिक हो ही नहीं सकता, इसका कोई मालिक कभी जिंदगी में रहा ही नहीं है। अगर आप इसकी रजिस्ट्री कराओगे तो उसका कोई फायदा होने वाला नहीं है। और जिन जिन लोगों ने छोटे छोटे ग्रुप की रजिस्ट्री कराई है, वो रजिस्ट्री कराते ही ग्रुप बंटवारे की तरफ बढ़ जाते हैं, क्योंकि जो मालिकाना हक जिसको मिल जाता है वो छोड़ना नहीं चाहता। वो कहता है मैं इसका रजिस्ट्रार एक्ट में रजिस्ट्री का मालिक हूँ, मेरा इसमें सिग्नेटरी अथॉरिटी हूँ, खाता मेरे नाम से चलता है, तो वो बदलता नहीं। और ऐसे भी किस्से देखे गए हैं कि जिन लोगों ने सरकारी कर्मचारियों के संगठन बनाए, ऐसे बहुत सारे संगठन हैं, उन लोगों ने जो रजिस्ट्रार एक्ट के यहाँ रजिस्ट्री कराई और जो उसके संविधान बनाए, उन संविधानों में रिटायर होने के बाद में उन्होंने लिख दिया कि हम इसके आजीवन प्रधान रहेंगे, आजीवन जनरल सेक्रेटरी रहेंगे, आजीवन कैशियर रहेंगे। और लोगों को पता ही नहीं कि वहां संविधान में जो रजिस्ट्रार एक्ट में जो संविधान बनाया था उसमें उन्होंने क्या कर दिया। ऐसे बहुत सारे संगठन हैं। और जब व्यक्ति किसी संगठन पे कब्जा करता है तो वो उसकी प्रॉपर्टी हो जाती है, और जब उसकी प्रॉपर्टी हो जाती है तो वो उसको बढ़ाने की बजाय उसको रखाना शुरू कर देता है और उसको खाना शुरू कर देता है। बहुत सारे लोगों ने जिन्होंने रजिस्ट्रियां कराई, बहुत सारे लोगों ने जिन्होंने बुद्ध विहार या किसी प्रॉपर्टी के मालिकाना हक कराए, उनमें सब में लगभग झगड़े चलते हैं और वो लगभग सब पतन पे जा चुके हैं। जितने भी ऐसे संगठन हैं जो रजिस्टर्ड हैं, वो सारे के सारे रजिस्टर्ड संगठनों में झगड़े हैं और उनके टुकड़े हो जाते हैं बाद में, क्योंकि जिनके नाम रजिस्ट्री होती है वो छोड़ते नहीं और चुनाव वहां होते नहीं और पब्लिक की वहां पर कोई भागीदारी रहती नहीं, तो वो विनाश का कारण बन जाते हैं। इसलिए रजिस्ट्रार एक्ट और रजिस्ट्री से फायदा नहीं है कोई भी, सिवाय नुकसान के, क्योंकि सामूहिक प्रॉपर्टी को जब कुछ लोग रजिस्ट्री एक्ट के नाम पर अपने नाम लिखवा लेते हैं तो उनके मन में लालच जग जाता है। किसी भी तरह का लालच हो सकता है, सबसे ज्यादा तो पैसे का और जायदाद का लालच है जो झगड़े देखने में आए हैं। दूसरा है पद और प्रतिष्ठा का लालच है जो देखने में आया है, और तीसरा है अहम का लालच है। वो अहम इतना, ईगो इतना बढ़ जाता है कि वो आपस में टकरा जाते हैं और वो टूट जाते हैं। जो पुरानी संस्था बनी है, अगर आपको ध्यान हो, जो bamcef बनी थी 1978 में, उसका registration नहीं था, और जब तक उसका registration नहीं था वो बिल्कुल ठीक चली, और जब उसका registration हो गया और वो टुकड़े टूटने लगी, तब से 18, 20, 40 पता नहीं कितने टुकड़े उसके हो गए और सारे रजिस्टर्ड हैं। अगर रजिस्टर्ड होने से किसी चीज की सेफ्टी होती, रजिस्टर्ड होने से किसी चीज का फायदा होता, और रजिस्टर्ड होने से टूटन या टूट रुक जाती, तो bamcef जब पहली बार रजिस्टर्ड हुई थी दोबारा से टूटती नहीं, पर वो लगातार टूटती रही, वो आज भी टूटी, अभी कुछ महीने पहले फिर टूटी। इसलिए registration होना किसी चीज के ठीक होने की या जुड़ने की या जुड़े रहने की या एक होने की गारंटी नहीं है, पर टूटने की गारंटी जरूर है, जैसा कि 70 साल में फिनोमिना है, जैसा कि 70 साल में हमने देखा है और चला है।
आपने ध्यान दिया होगा कि भारत के अंदर जो एक संघ चलता है वो रजिस्टर्ड नहीं है, और वो कहीं हाथ पर भी नहीं मारता और कहीं वो शो भी नहीं है, पर वो सबसे मजबूत चलता है। और उससे भी ज्यादा मजबूत है जो भारत का सबसे पहला संघ है, जो बुद्ध का, बुद्ध से पहले का समण संघ है, वो और, और भी ज्यादा मजबूत है। वो इसलिए मजबूत है क्योंकि पूरी दुनिया में उसका जो एक हिस्सा है भिक्खु संघ वाला, वो पूरी दुनिया में चलता है और सारे लोग उससे जुड़े होते हैं। वो धम्म का जो भिक्खुओं का जो संघ है वो इंटैक्ट है, वो चल रहा है। पर साधारण लोगों का जो हमारा जो संघ है वो हम भूल गए, या हमको भुला दिया, या हमको ये कह दिया हम तो श्रमण हैं, श्रम करने वाले हैं, श्रमजीवी हैं, श्रमिक हैं, हमारी औलादें भी श्रमिक रहेंगी, मजदूर रहेंगी, बेलदार रहेंगी, लेबर रहेंगी, हमारे दिमाग में ये भर दिया। अगर समण शब्द बना रहता तो समण संघ समझ में आ जाता जल्दी, तो वो संघ हम पहले भी निकाल के ले आते। बहुत पहले हमारे जो बुजुर्ग हैं वो पहले निकाल के ले आते, क्योंकि रोज संघ शरणम गच्छामि बोलते हैं। इसलिए सबसे बड़ा जो संघ है 120 करोड़ लोगों का, ये समण संघ है। थोड़ा टाइम लगेगा, थोड़ा समय लगेगा, पर धीरे धीरे समझ में आ जाएगा। इसलिए इसके पंजीकरण की जरूरत नहीं है। समण संघ जब अपनी ऊंचाई लेगा तो ये पंजीकरण करेगा लोगों का, ये पंजीकरण करेगा ग्रुप का, ये पंजीकरण करेगा सबका, क्योंकि ज्यादा लोग जो होते हैं वो थोड़े लोगों का registration करते हैं, पंजीकरण करते हैं। थोड़े लोग ज्यादा लोगों का registration नहीं करते कभी, क्योंकि जो पूरा देश है उसका पंजीकरण हो नहीं सकता, भारत का कोई पंजीकरण नहीं कर सकता। और समण संघ भारत के इक्विवेलेंट ही है। 120 करोड़ लोगों का जो संघ है वो भारत ही होता है पूरा, वो भारतवर्ष ही है। इसलिए जितने भी registration एक्ट हैं या जितने भी बैंक अकाउंट हैं उनकी समण संघ को आवश्यकता नहीं है। आपने देखा होगा कि कार्यक्रम पे कार्यक्रम लग रहे हैं, पर कोई भी ऐसा अकाउंट समण संघ ने नहीं दिया जो परमानेंट होता हो और जो समण संघ के नाम नाम से खुला हो, क्योंकि खुल नहीं सकता। पहली बात तो इसका registration नहीं हो सकता और बिना registration के अकाउंट खुलेगा नहीं। दूसरी बात यह कि हमको आवश्यकता भी नहीं है, क्योंकि हर व्यक्ति का अकाउंट जितने भी समण हैं वो समण संघ के हैं। जितने भी भारत में समण हैं उनकी जितनी बिल्डिंग है उनका registration कराने की जरूरत नहीं है, वो सब समणों की है। जितनी भी चीजें हैं, जितनी भी जगह हैं, खेत खलियान मजदूर हैं, वो सब समणों का है। तो जब है ही समणों का तो उसका registration क्यों कराएंगे? किसी समण के अगर नाम है तो वो समण का ही तो है, समण संघ का ही तो है, आपको इस्तेमाल करना है। जैसे चंदौसी के अंदर एक बैंक के हॉल इस्तेमाल किया आपने, समण का था, उसने हमको 8 घंटे के लिए इस्तेमाल करने को दिया, हमें मिल गया, तो वो समण का ही है। हमें उस बैंक के हॉल की रजिस्ट्री नहीं करानी है। समण संघ का जो व्यक्ति का जो बैंक के हॉल है वो समण संघ का ही है। इसलिए जितनी जायदाद, जितने मकान, जितने घर, जितने दफ्तर, जितनी भी चीजें हैं वो सब समण संघ की है, सिर्फ आपने इस्तेमाल करनी है समण संघ के लिए, इसलिए registration की आवश्यकता नहीं है। अभी जो एक टेम्परेरी अकाउंट दिया था वो एक समण संघी ने दिया अपना, उसने कहा मेरे अकाउंट में पैसे दे दो, अगली बार जो कार्यक्रम होगा वो कोई और दे देगा या 4-5 लोग 10 लोग मिलकर दे देंगे, अपना अपना अकाउंट दे देंगे। अगर आपको संशय नहीं है अपने संघ के ऊपर, अगर आपको डाउट नहीं है और अगर आप अपने संघ के प्रति पूरी तरह से समर्पित हैं तो registration कराने की कभी जिंदगी में आवश्यकता है नहीं। और अगर आपको अपने समण संघ पे डाउट है, आपको संशय है, आपको लगता है कुछ गड़बड़ है, कुछ हो जाएगी, कुछ लेके भग जाएगा, तो आप इसके एक हजार registration करा लो, फिर भी इसमें गड़बड़ हो जाएगी। इसलिए अगर नीयत अच्छी है तो हर व्यक्ति यहाँ ईमानदार और बढ़िया, और हर व्यक्ति का जो काम है वो लाजवाब है, इसका कोई शक नहीं, इसका कोई जवाब नहीं है। और अगर नीयत खराब है तो कितनी सुरक्षा कर लेना, कोई फायदा नहीं। इसलिए संघों के registration कभी होते नहीं, इसलिए संघ का registration कभी होगा नहीं। कोई व्यक्ति ये कहते कि संघ को बिना registration के कोई लेके भाग जाएगा, कहाँ भाग जाएगा, क्या लेके भाग जाएगा? इसका समण संघ के अंदर है क्या? बेसिकली समण संघ के अंदर लोगों का विश्वास और लोगों का जो जो नियम समण संघ के बनाए हैं और जो वो मानते हैं वो समण संघ की पूंजी है। जो हम इकट्ठे होते हैं, जो हम संगति करते हैं, वो समण संघ है। समण संघ कहीं किताब में नहीं है, समण संघ कहीं पोस्टर में नहीं है, समण संघ कहीं रजिस्ट्री में नहीं है, समण संघ किसी के पास नहीं है। समण संघ का सब हिस्सेदार है। जब सारे मिलते हैं तो पूरा समण संघ बन जाता है, और जब अलग-अलग चले जाते हैं तो सब अलग-अलग समण संघी हो जाते हैं। इसलिए हमारे मिलने में समण संघ है। कोई लेके जाएगा तो क्या लेके जाएगा यहाँ से? पैसा हमारे पास है नहीं, और अगर कोई पैसा लेके भी जाएगा तो क्या लेके जाएगा, क्योंकि पैसा यहाँ इकट्ठा करते नहीं और अकाउंट कोई है नहीं, तो कोई इसको बंद नहीं कर सकता, कोई इसको खोल नहीं सकता, तो पैसे को लेके जा नहीं सकता। अथॉरिटी किसी के पास है नहीं जो सिग्नेटरी अथॉरिटी हो और वो अपने सिग्नेचर करके चेक से पैसे निकाल के ले जाए। तो पैसे का लेन देन और पैसे का खत्म होना या पैसे का उड़ना या गायब होना या गबन होना, वो कॉलम खत्म है हमारे यहाँ से। तो इसलिए पैसा तो लेके जा नहीं सकता। समण संघ कोई जायदाद बनाता नहीं, क्योंकि समण संघ जब रजिस्ट्री नहीं करता, registration नहीं करता, तो प्रॉपर्टी कैसे बनाएगा? जितनी भी प्रॉपर्टी है वो सब समण संघ की हैं। तो लोगों की प्रॉपर्टी है, समण संघ के काम आती हैं, लोगों के काम आती हैं। तो जब यहाँ कोई रजिस्ट्री नहीं है और कोई हम प्रॉपर्टी खरीदते नहीं है तो क्या लेके जाएगा? तो प्रॉपर्टी लेके नहीं जा, जा सकता। तो समण संघ में पद नहीं है। कोई आदमी ये कहे कि इसका बहुत बड़ा कोई पदाधिकारी है, वो पैसे लेके बिक गया, वो कहीं किसी के सपोर्ट में चला गया, या उसने कोई बयान दे दिया किसी के सपोर्ट में, या उसने कोई बात कह दी सपोर्ट में, तो जाए, अकेला जाए। यहाँ उसके पास में अकेले की अथॉरिटी है कि वो संघी है। पूरे संघ की अथॉरिटी तो संघ ही देता है। जब संघ इकट्ठा होता है और जब संघ बैठता है और जब संघ डिसाइड करता है, तब अथॉरिटी बनती है, तब अधिकार बनता है, तब संघ आदि बनता है। एक आदमी कुछ नहीं कर सकता इसमें, दो भी नहीं कर सकते, दस भी नहीं कर सकते, इसमें तो संघ ही कर सकता है। तो पद यहाँ है नहीं। एक स्पोक का पद है छोटा सा, वो भी इसलिए कि जो ज्यादा काम करने वाले हैं उनको प्रवक्ता बोलते हैं, वो भी महापुरुषों के। तो जाओ भैया, महापुरुषों की बात है बताना, प्रवक्ता का पद है, खूब बताओ महापुरुषों की, तो क्या दिक्कत है, क्या लेके जाएगा? वो लेके नहीं जा सकता।
यहाँ किसी व्यक्ति को नेता वेता बनाते नहीं, ना ही यहाँ चिन्हित करते हैं कि ये नेता है। यहाँ सीख रहे हैं, सिखा रहे हैं, सीख रहे हैं, सिखा रहे हैं, सीख रहे हैं, सिखा रहे हैं। तो कोई आदमी अगर यहाँ से चेहरा चमका के चला भी जाए, मान लो यहाँ बार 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 कोई आके कहे कि वो कंसेप्ट दे रहा है, कोई कहे कि बाहर जाके वो भाषण दे रहा है, कोई कहे कि बाहर जाके वो मीटिंग में सबसे ज़्यादा आगे काम करता है, उसका चेहरा है, या कोई वीडियो बनाता है, या कोई अपने नाम से पोस्ट बनाता है या पोस्टर बनाता है, चमका ले चेहरा, चेहरा चमका ले और चेहरा चमका के चला जाए। क्योंकि यहाँ तो वैसे भी छूट कर रखी है कि अगर किसी व्यक्ति को राजनीति में जाना है तो समण संघ की जो एक्टिव मेंबरशिप है वो उसकी नॉर्मल मेंबरशिप में बदल जाएगी। वो जाएगा कहीं नहीं समण संघ से, पर वो एक्टिव नहीं रहेगा, उसका समण संघ के आदेशों में हिस्सा नहीं रहेगा, नॉर्मल रहेगा। जाए, जाके राजनीति करे, समणों को राजनीति करनी चाहिए, कौन मना करता है? तो उसकी पहले से ही छूट है, तो किसी को गुपचुप जाने की ज़रूरत नहीं है। चेहरा चमकाए, जाके राजनीति कर ले, जिसको करना खूब चमकाए, जितना काम यहाँ करेगा चमका लेगा, यहाँ से कुछ नहीं लेकर जाएगा, क्योंकि चेहरे से लोग पीछे जाने वाले नहीं है। लोग यहाँ संघ के साथ रहने वाले हैं, तो पीछे अगर जाएगा व्यक्ति तो भी उसे संघ की शरण में आना पड़ेगा, संघ की मदद लेने के लिए। फिर संघ जो डिसाइड करेगा करे। तो कोई आदमी यहाँ क्या कर लेगा? कोई आदमी ज्यादा ज्यादा इतना कर लेगा कि संघ को नुकसान पहुँचाने के लिए संघ को डिफेम करेगा, संघ के बारे में अनाप शनाप बोलेगा, संघ के बारे में कुछ उल्टा सीधा कहेगा, या किसी व्यक्ति को चिन्हित करके कहेगा कि ये व्यक्ति ऐसा है, वैसा है, वैसा है। पर अगर वो एक उंगली संघ की तरफ उठाएगा तो तीन उंगली उसे अपनी तरफ उठानी पड़ेगी, क्योंकि संघ पूछता है और संघ कहता है, अरे भाई जब वहाँ काम करने की छूट थी तो तूने काम क्या किया जरा बता। भाई जब अपनी बात कहने की छूट थी तो तू अपनी बात कहता, संघ माने या ना माने, कोई तेरी बात तो कहेगा तो कोई जरूरी है कि संघ तेरी बात सारी माने ही माने, बहुमत से जिसकी मानेगा चलेगी। तो तीन उंगली उसकी तरफ खुद उठेंगी, एक संघ की तरफ उठाएगा, इसलिए उठा के भी कोई क्या करेगा, उसी के ऊपर बात आएगी, क्योंकि संघ की सारी पॉलिसी और सारी बातें खुली होती हैं, कहीं गुपचुप नहीं होती, कहीं इसकी कोई कॉन्स्पिरेसी नहीं होती, इसलिए करेगा भी क्या। तो संघ से कोई भी व्यक्ति कुछ नहीं लेके जा सकता, कुछ भी नहीं लेके जा सकता। ये संघ की खास बात है, क्योंकि संघ की जो प्रॉपर्टी है वो सभी लोगों के पास है। कोई एक व्यक्ति जाना चाहे तो एक आदमी का नुकसान होगा, चार आदमी जाना चाहे तो चार का नुकसान होगा, पर संघ का नुकसान नहीं होगा। ये नुकसान संगठनों में होते हैं, ये जहाँ रजिस्ट्री होती है, जहाँ पंजीकरण होते हैं, वहाँ नुकसान होते हैं कि कोई आदमी आया और वो सारे के सारे पूरी रजिस्ट्री के मालिक के अधिकार को लिया, पैसा भी निकाल के ले गया, कोई आदेश भी पारित कर दिया और वहाँ से हटा भी नहीं और प्रधान ही बना रहा। पता चला कि ऐसी हजारों संस्थाएँ हैं जिनके प्रधान मरने को तैयार हैं, डेड बॉडी उनकी पड़ी हुई है, वेंटिलेटर पर पड़े हुए हैं, पर प्रधान ही नहीं हटती। ऐसे ऐसे भी किस्से आते हैं जब लोग कहते हैं एक लाख रुपए ले लो और मुझे प्रधान बना दो एक महीने के लिए, मैं मरने वाला हूँ एक महीने बाद। ऐसी इच्छाएँ भी लेके आते हैं, उनसे हमारा कोई भला वाला होने वाला है नहीं। इसलिए ये जो नियम है, छठा नियम, कि समण संघ में किसी भी तरह का पंजीकरण, किसी भी तरह का registration या किसी भी तरह का रजिस्टर में दर्ज करना या दर्जा नहीं हो सकता, कभी नहीं हो सकता, क्योंकि जिस दिन भी ये पास हो गया हाउस के अंदर कि समण संघ का हम registration कराएंगे, समण संघ खत्म उस दिन, फिर समण संगठन बन जाएगा। फिर इसमें जो लोग अलग जाना चाहेंगे वो संघ बना लेंगे, जिनको अलग संगठन बनाना है बना लेंगे। वैसे ऐसी नौबत आएगी नहीं, क्योंकि यहाँ अब फिल्ट्रेशन तेज है, जिसको समण संघ के नियम पसंद नहीं आते वो रुक ही नहीं पाता, वो चला जाता है। और ऐसे व्यक्ति अब आने भी बंद हो गए हैं, जो संघीय वही आएगा। और संघ अब तेजी से बढ़ रहा है, इसकी संगति बढ़ रही है, इसकी लगातार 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 मीटिंगें बढ़ रही हैं। अभी एक मीटिंग हुई है जो इधर हरदोई में हुई है कल, और दो तीन मीटिंगों का और आ गया। आज मुझे बता रहे थे डॉक्टर स्वामी के यहाँ बरेली के अंदर और सीतापुर के अंदर और एक, एक जिला और बताया था, तीन जिलों के अंदर मीटिंग और तय हुई। तो ये जो लगातार मीटिंग, एक मीटिंग होने के बाद तीन चार मीटिंग बढ़ जाती हैं, एक मीटिंग होने के बाद तीन चार मीटिंग वहां से आ जाती हैं। ये इसलिए नहीं हो रही है कि डॉक्टर स्वामी के चेहरे में कोई खिंचाव है, या जो डॉक्टर रमेश चंद्रा वहां गए थे उनके चेहरे में कोई खिंचाव है, या उनका चेहरा बहुत खूबसूरत है। अगर ऐसा होता तो पैदा होते ही उनके घर के आसपास लोग आ जाते सारे कि डॉक्टर स्वामी का चेहरा इतना अच्छा है, चलो उनके साथ मीटिंग करें, या डॉक्टर रमेश चंद्रा इतने अच्छे हैं। ये कारण नहीं है। कारण ये है कि समण संघ का जो पुराना नियम है और जो समण संघ की मान्यता है वो खून के अंदर है और वो बिल्कुल शुद्ध और प्योर है। अगर कोई व्यक्ति शुद्ध मन से और अच्छे विनय से, अच्छे ध्यान से, अच्छी नीयत से अगर समण संघ के नियमों पर चलकर काम करता है, लोग चुंबक की तरह खिंच के आएंगे ही। यहाँ किसी भी संघी के अंदर कोई ऐसी चमत्कारी नहीं है। अगर किसी के चेहरे में कोई ऐसा खिंचाव होता या जादू होता तो वो अब तक तो सारा बेड़ा पार कर गया होता। या किसी के चेहरे में कोई चमत्कार नहीं है। पर समण संघ की नीतियों में और समण संघ के इकट्ठे होने में और सबकी इकट्ठी ताकत में ये चमत्कार है। इसलिए कहते हैं कि समण संघ जंगल में भी मंगल कर सकता है और जहां समण संघ नहीं है वहां मंगल भी जंगल हो जाएगा। ये बात उतनी सच है जितनी कि ये बात सच है कि अब हमारे अच्छे दिन बहुत तेजी से आ रहे हैं, क्योंकि हमारी जो जिद है वो जुड़ने की है। जुड़ेंगे, जीतेंगे। जहां जहां हम जुड़े हैं वहां वहां हम जीते हैं। जब जब जुड़े हैं तब तब जीते हैं। जो जो जुड़े हैं वो वो जीते हैं। जितने जितने जुड़े हैं उतने उतने जीते हैं। जब जब जुड़े हैं तब तब जीते हैं। अभी जुड़ोगे अभी जीत जाओगे, सौ साल बाद जुड़ोगे सौ साल बाद जीतोगे। बिना जुड़े जीत नहीं सकते। जो जुड़े पहले वो जीत गए, जब टूटे तो हार गए। इसलिए संग जो होता है वो हमेशा शिकारी होता है और जो संग से बाहर होता है वो हमेशा शिकार होता है। तय आपको करना है कि आपको संघ के साथ रह के शिकारी बनना है या संघ से अलग रह के शिकार बनना है, क्योंकि जिसको शिकार बनना पसंद हो वो संघ से अलग जाए और जिसको शिकारी बनना हो वो संघ में आंख बंद करके आ जाए। संघं नमामि। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saranam gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saranam gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi sanghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
साधु साधु साधु।